नमस्ते सभी को। आज हम लोग Bhagavad Gita chapter 18 the perfection of renunciation के श्लोक 34 को कवर करने वाले हैं। रोज़ की तरह पहले संस्कृत में मैं श्लोक को पढ़ूंगी, उसके इंग्लिश ट्रांसलेशन को देखेंगे और मीनिंग को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यया तु धर्मा कमर्थान् धृतया धरयतेऽर्जुना प्रसङ्गेण फलकाङ्क्षी धृतिः सा पार्थ रजसी। But that determination by which one holds fast to fruitive results in religion, economic development and sense gratification is of the nature of passion, O Arjuna. तो पिछले श्लोक में जैसे उन्होंने समझाया था कि जब हम डिटर्मिनेशन बनाए रखते हैं, अपने जो भी प्रैक्टिस करना है उसको स्टेडफास्ट बने रह रखते हैं खुद को और उस रास्ते में आगे बढ़ते रहते हैं, तो वो योगिक प्रैक्टिस जो होती है वो एक्चुअल में मतलब सारे चीज़ें जो है, इच्छाएं जो है वो पूरा करने के लिए बेस्ट होता है। हमारे माइंड को कंट्रोल करना, एक्टिविटीज़ को ठीक से करना, मतलब ये गुडनेस के मोड में रहता है। एंड जब हम कोई भी काम करने के बाद बाद में लाभ ढूंढते हैं कि ये करने से क्या लाभ होगा, वो ढूंढने से क्या लाभ होता होगा, तो उससे हम मोड ऑफ पैशन में रहते हैं। ठीक है, अपने फ़ायदे के लिए जब हम सोचते हैं, या अपना हो या किसी भी तरीके से फ़ायदे के बारे में सोचते हैं कि क्या होने वाला है इसको करने से, तो हम पैशन के मोड में होते हैं। तो यहाँ के एक्सप्लेनेशन को समझते हैं। Any person who is always desirous of fruitive results in religious or economic activities, whose only desire is sense gratification and whose mind, life and senses are thus engaged in the mode of passion. तो जो सिर्फ डिज़ायर करता है कि कुछ फ़ायदे के बारे में सोचता है या अपने फ़ायदे के लिए किसी न किसी तरीके से फ़ायदे से रिलेटेड रहता है, वो पैशन के मोड में रहता है। यही तक है श्लोक नंबर 34 ऑफ Bhagavad Gita Ch18. अगले दिन हम श्लोक 35 को कवर करेंगे। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय श्री राम।